वेल्कल तो दे चैनल कैच्छ लाइफ इदा मॉर्म यह है हमारी बैलकली से एक पार्क का व्यू जो बहुत ही जादा ग्रीन ग्रीन लग रहा आज इतना जादा खूल वेदर है हवा इतनी तेस्ट चल रही है बहुत ही बिंडी वेदर है क्लाउड भी बहुत डाग है आज तो लाइक टोटली रेन वाला वेदर हो गया है सबसे पहले मैंने अपनी बेडिंग सेट कर लिए तो इद्धैस वक इस तन यहाँ पिलोज मिसिंग है वो मैंने बॉश करने के लिए डाले हैं यह वाश होके आजाएंगे दिन ड्राइप करके मैं इसको सेट करोंगी तोड़ी देर में स्टार्ट होगे है यह रेन यह ड्रिपिंग रेन हो रही है बट यू कन सी और अवर दरोल इस वेट इसके बाद मैंने नहा लिया है नहा के पूजा वगरा कर ली और यह है मेरा अभी का ब्रेकफस्ट रोटी सबजी और सौल्टेड लसी तो मैंने ब्रेक यहाप मैं अपना वीकली रूटीन सेट कर रही हूँ इस वीक के लिए कि मुझे इस वीक में क्या-क्या कम्प्लीट करना है मेजर वॉक्स तो यह हैर आम डूइंग दाट इसके साथ मैं अपने बागी चीजे भी लिख लेती हूँ जो मुझे कुछ भी मतलब इंपोर्टें करना होता है तो things like that तो I do keep writing that यह है लांच टाइम तो मैंने लांच कर लिया था इसमें मैं दाल राइस और राइता लिया है तो this is my lunch for today after my lunch मैंने आपर ये वली Almira खोल दी है इसको set करने के लिए इसमें मैं usually different चीजे रखती हूँ जो मुझे everyday basis में नहीं चाहिए होती है मैंने कुछ समान निकल के बाहर रख लिया है इस बास्केट में मेरे gowns or one pieces है and these are few of my bags मैंने साइड में कुछ समान निकल के रखा जो मैं back bed में डालूंगी यहां मैंने थोड़ा सा dust कर दिया था अल्य मेरे अल्य बिल्कुल clean है बट मैंने समान निकाला है तो थोड़ा सा इसको dust out कर दिया है इसमें मैं अपनी रखती हूँ चाप की माला जो मुझे जब भी need होती है या जब भी मुझे मन करता तो मैं यहां से उठाके कर लेती हूँ and this is the basket जो यह white color की basket है इसमें मेरा craft का समान है जब मैं DIY करती हूँ तो मैं यही से निकाल लेती हूँ so here I am setting that bags को usually मैं open नहीं रखती हूँ क्योंकि इसमें dust चला जाता है या थोड़ा सा मैसी हो जाते so मैं उनको जो बड़े bags होते हैं जो different type bags होते हैं उनको उनी के bags उनी ही cloth bag में राप कर देती हूँ जो bags के साथ आते तो यह kins का bag है तो मैंने इसी में डाल दिया है so here I am a bags मैं इनको थोड़ा सा set का के रख लोगी इस तरह से hang कर देने से bags नीचे set नहीं होते हैं और वो properly stand out करते हैं तो इनका cloth भी खराब नहीं होता है so generally मैं hanging bags जो होते हैं बड़े वाले bags उनको इस तरह से hang कर देती हूँ कुछ रख देती हूँ तो here I am setting the bags और side में कुछ समान रखा हुआ है मैंने क्याज के suit वगरा हैंग किया हूँ है and this is another basket यह baskets मैंने amazon से ली थी बहुत ही beautiful baskets हैं तो इसमें मैं set करूँगे अपनी jeggings और jeans वगरा because ऐसे एक साथ रखने से क्या होता है कि usually जो दो चार jeans या आपको jeggings वगरा दिखती हैं वही पहनी जाती है तो इस तरह से set करने से मुझे everyday basis पर सारी चीज़े सामने सामने दिखती रहती है and I often feel like कि baskets में organize करना समान को बहुत ही ज़ादा comfortable and easy to use हो जाता है तो I prefer कि जितनी ज्यादा मैं baskets का use कर पाती हूँ तो मैं समान अपना baskets में ही different different तरह से organize करती हूँ तो here I have set that मैंने अपनी jeggings और जो भी jeans इसमें आ रही थी मैंने इसमें डाल दी है तो it is all set तो ये baskets में वापस रख दूँगी इसमें अब almira में तो these are the two baskets जो set हो गई है दोनों एक जसी ही baskets है तो मैं एक साथ रख रही हूँ इनको so here I am setting these baskets in the almira तो ये भी जान हो गया मेरा काम साथ में क्या अच अपनी नानी के घर गया हुए दो I am missing but मैंने सूचा कि ये time productive निकाल दिया जाए कुछ so I am doing my works here तो ये मैंने set कर दिया है यहां मैं आपको शो कर रहे हुए कुछ bags ये bags Amazon पे easily available है 12 or 24 के set में इन bags में आप कोई भी समान रख सकते हैं dresses, sari, suits, etc कुछ भी पाक कर के आप रख सकते हैं अपनी नीट के कॉर्डिंग, so ये आगे से सेलोफेन शीट लगी हुए है और जिप लगी है जिसमें आप इसको समान रख के बंद कर सकते हैं and पीछे non woven material है so it's like very light weighted bags और ये 12 or 24 के sets में available है I'll give the link also if I'll find that so ये इन bags में आप suitably अपनी neat के कॉर्डिंग कोई भी समान रख सकते हैं ये है मेरी एक sari जो मैंने bag की size के कॉर्डिंग fold कर लिए and I'm gonna put it in the bag so यहां मैंने ये sari अपनी इस bag में डाल दी है और you can see कितनी comfortably और कितनी neatly आगा ये में पस इस तरह के और bags भी है and I usually keep my sari in such bags so you can see कितना neatly packed लग रहा है ये और इसमें sari की crease भी mess नहीं होगी और ये ऐसे ही रहे कर जब भी मुझे इसको निकालना होगा और व्या करना होगा तो यहां मेरी चार sari या मेरी बाहर पड़ी होई है तो मैंने इनको अलग-लग bags में डाल दिया है अब मैं इनको एक साथ बेड में easily रख लूँगी और जब भी मुझे पहनना होगा I'll take it out so this is the way इस तरह से बहुत ही जादा clean way में आप इसमें dresses या कोई भी चीज इसमें organize कर सकते हैं तो these bags are very much useful यह मेरी कुछ bangles जो बहार पड़ी होई थी काफे दिन से तो मैं इसको next time ढूंड़ना तो यहां पर मैं यहां मैंने यह bangles एक box में डाल दी है इस box में space है तो मैं यहां पर set कर रही हूँ अब यह bangles यह black की velvet bangles है इनको मैं यहां पर set कर दूंगे इसके साथ इस तरह से और भी मैं पस कई bangles boxes है जो मैंने इस तरह से label करके रखे हुए तो जिस सारे बैंगल बॉक्स को सर्च नहीं करना पड़ता तो इस वेरी इजी टू लूक आउट यार क्यांच कर रहा नानी हाँ मैं मस्ती यह clip मुझे उसकी मासी ने भेजा है जो छुब के video बनाय हो है विच क्लिरली यू कर दिया है जाल거를 कर दिया है विच यांच वीडियो मैं आड़ नाओ तो वीडियो भी मुझे धूरола साल लगता है so here I am adding this so you can see his cute cute musty time at the nani house so यह है evening का time sun is about to set and आप देख सकते हैं थोड़ा सा यहाँ पर sun देख रहा है and weather is so cool मुझे sky को इस तरह से capture करना बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है sky के different textures, different colors यह मुझे बहुत ही ज़्यादा soothing out करते हैं, बहुत ही ज़्यादा relax करते हैं, तो मैं usually sky इस तरह से capture करती रहती हूँ and आजकल मैं park में नहीं जा रही हूँ walk करने के लिए तो मैं इस तरह से ऊपर आके यहाँ चट पे walk कर लेती हूँ थोड़ी देर के लिए, तो I am doing this तो इस तरह से थोड़ा सा एक मुझे sky का भी बहुत ही beautiful view मिल जाता है and I do enjoying it and इसके बाद नीचे आके मैंने अपनी पूजा कर ली है और अपने फिस स्टार्ट किये मैंने अपने usual काम like folding out the clothes, जो भी आज clothes wash हो के आए हैं, तो उनको मैं fold कर जूँ यहाँ पर and fold कर के इनको अपनी segregated places में रख दूँगी wash clothes इक बस सेट हो के अपने अपनी places पर चले जाते हैं तो room और भी clean लगता है so here I am keeping the clothes at the segregated places और इसके बाद मैं करूँगी क्याँच का toy section clean completing this work this is the tea time तो यह बने है प्याज के और गोबी के पकॉड़े मैंने प्याज के पकॉड़े लिये थे tea के साथ so this is my tea time and after that this is the night time और कुछ cotton की shirts हैं जो बहुत ही अच्छे फाबरिक में हैं बट इनका color डल हो गया था धूब की वज़े से इनको रीडाय कर रहा है यहां मैंने इनको plain water से wash करके थोड़े दिर के लिए tap पे hang कर दिया है so meanwhile बारिश तनी तेज स्टाट होगी so I came out to click this बारिश इतनी तेज इतनी जादा rain हो रही है so you can see कि clouds में thundering sound भी सुनाई दे रहा है if you can hear out और यहां पर lightning भी हो रही है so weather is again very much cool and यहां मैंने यह शोर्ट को अंदर ही hang कर दिया है थोड़ा सा dry out किया है dryer में और इसके बाद मैंने आपर hang कर दिया dry करने के लिए और यह है धोकला विच इस माइफेट जो मेरे हजबन लेकर आया है मेरे लिए and now I'm gonna eat this yummy yummy धोकला यहां पर बहुत तेज बारेश हो गई थी so you can see कितना ब्यूतिफुल सा लग रहा है rain की dripping and sound so yeah this is all about today I hope you liked it please do like, share and comment down below and also do let me know what you want to see in my videos we'll see you in the next video till then bye bye good night and take care थाल स्वा वाचिग bye guys